प्रिये शिक्षारतियों, NIOS स्टूडियो में आपका स्वागत है जैसे कि हमने पिछले पार्ट में विभिन परकार की लाइबरियों के बारे में जाना कि गरंथाले जो हैं विभिन परकार के होते हैं जैसे सेक्षिक गरंथाले, सारजुनी गरंथाले, विजिस्ट गरंथाले और रास्टे गरंथाले हमने पिछले पार्ट में दो तरह की एक लाइबरी को हमने डिस्कस किया था जैसे कि सारजनी करन्धाले और सेक्षिक गरन्धाले जो कि पब्लिक के लिए जो है किसी एक law या फिर किसी एक act के अंदर पास किये जाते हैं और बनाय जाते हैं जिसमें की public fund जो है उसको involve किया जाता है, public को information provide करने के लिए इसके बाद हमने सेक्षिक गरंथाले के बारे में जाना था कि विभिन परकार के सेक्षिक संस्थान होते हैं आज हम इस लेसन के जो दूसरा भागे उसमें चर्चा करेंगे विश्विष्विद्याले गरंथाले और रास्ट्री गरंथाले के चात्रों को और शोद करताओं को अपनी सेवाए प्रतान करते हैं शिक्षारतियों आज हम इस लेसन के जो दूसरा भागे उसमें चर्चा करेंगे विश्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष्विष जैसे कि आप IIT की library को देखेंगे, आप law universities की libraries को देखेंगे जा फिर आप देखेंगे कहीं कोई medical university या medical college की library है उसको हम विसिस्ट करन्थाले, उस library को हम special library में count करेंगे क्योंकि विसिस्ट करन्थाले जो है basically इनका जो role है वो specialized type of information provide करने का है एक खास तरीके की information गयोंकि एक खास तरीके के profession या website की लोगों को जिसकी जुरत होती है तो हम देखेंगे कि विसिस्ट गरन्थाले जो है वो 20 सदी के आसपास अस्तित्यु में आये थे और विसिस्ट गरन्थाले जो है विशेश प्रकार के जो पाठक वर्ग है उनको विशेश विशेपर एक special subject पर जो है सेवाय प्रदान करते हैं और यह जो गरन्थाले हैं इनकी स्थापना संगठनों की सूचनाओं की आफशक्ताओं को पूर्ती करता है या एक particular institution जो है उसकी information need को विशिस्ट प्रुस्काले पूर्ण करते हैं अगर आप देखें आमतोर पर जो यह special library होती है यह institutional research और development जो activities होती है जिसको कि हम अनुसंधार और विकास गतिविदियो के नाम से भी जान सकते हैं उसके लिए समर्पित होते हैं और यह normal जो किताबे हैं इसके अलावा जो है इसमें और बहुत सारी तरीके के प्रलेग होते हैं जैसे कि specialized headbook हैं आपको मिलेगी आपको यहाँ पे तक्निकी प्रतिविदन मिलेंगे जैसे कि निर्देशिका, प्रलेक, सूचिया और अधिकरण सूची जो है इस तरीके की literature related जो चीज़े हैं वो आपको मिलेगी अगर हम definition की बात करें कि विश्यस गरन्थाले होते क्या हैं तो हम जानेंगे कि Harold ने अपनी उस तक library science glossary term जो है उसमें special library को प्रभाजित किया है इसमें उन्होंने लिखा है कि एक जो विश्यस गरन्थाले है वो विदुत संगटनों या शोद संस्थानों या ओद्योकिक तथा वाणिजय प्रस्थानों तथा सरकारी विभागों और यहां तक की सैक्षिक संस्थानों दोरा भी किसी सि प्रुस्त काले होते हैं वो specialized organization के लिए साथ जैसे की specialized organization के लिए हम कह सकते है कि कोई business establishment है या फिर कोई government department है या फिर आप कह सकते हैं कोई ऐसा शिक्षक संस्तान है जहां पर कि बहुत ही specialized type की पढ़ाई होती है तो उन सब के साथ जितने भी पुस्तकाले होते हैं उन सब को हम specialized library या फिर विशिष्ट पुस्तकाले के नाम से जानते हैं आप देखेंगे कि actually में जो हमारे जो specialized या विशिष्ट करंथाले हैं यह basically बनाय क्यों जाते हैं यह basically हमेशा अपने एक पैत्रिक संस्तान जिसको कि हम जो institutional जो parental organization बोलते हैं उनके साथ जो हैं उनके एक पार्ट होते हैं जैसे कि आप देखेंगे आप example के लिए Supreme Court की जो judges library है वो एक special library है और वो अपने पैत्रिक संस्तान जैसे कि Supreme Court के साथ जुड़े हुई है और यह जो गरंथाले होते हैं पूरी तरीके से उनके कारेकरमों एवं गती वीदियो में सहयोग देते हैं जैसे कि कोई भी अगर parental organization है या फिर पैत्रिक संस्तान है उसके जितने भी कारे ह इन सबको सुपोर्ट करने के लिए विसिस गरंथाले को बनाया जाता है अब आप देखेंगे कि विसिस गरंथाले जो है यह भिन्विन तरीके के प्रकार के कारे करते हैं जैसे कि यह particular subject पे जितना भी information जो की उनके parental organization को चाहिए होता है उसको यह अपने पास जो है प्रक्य और nations में जो भी researchers हैं जो भी उसके अंदर professionals हैं उनको वो information बहुत ही तेजी से provide करें तेकि यह जो special libraries हैं यह सेक्षिक गरंथाले उसे या फिर हम कह सकते हैं कि सारजनी गरंथाले उसे जो है बहुत ही तरीके से भिन होते हैं क्योंकि इसमें इसके जो बोगता होते हैं वो बह advanced level की जो information है उसकी उनको requirement होती है तो हम यह कह सकते हैं कि वसिष्ट गरंथाले जो है यह अपनी सेवाएं जो है वो एक specialized type of users को provide करती है के लिए प्रतान करती है अब आप देखेंगे कि जो वसिष्ट गरंथाले होते हैं यह बहुत अलग अलग तरीके की reports जैसे state of the art reports इनके पहले समय में जो भी अनुसंधान हुए हैं जितने भी research हुए हैं आप उसमें research report जो है देख सकते हैं और उसको इखटा करके उसको एक organized way में इस library वे रखा जाता है ताकि उसके end users हैं जिनको की इस जानकारी की जरुद है उसको वो use कर सके हैं इसके लाब आप देखेंगे क यह और भी कही तरीके की सेवाई देती हैं जैसे की indexes जो है इसमें बनाया जाते हैं जिसको अनु करमणी काय बोला जाता है और इस index के basis पे जितना भी information अलग-अलग journal में अलग-अलग किताबों के अंदर जो होता है उसको जो है एक subject based पे उधारन की तरह से इसको arrange किया जा इसके लावा जो vicious प्रंथाले हैं उसमें इनकी बहुत सारी और दूसी तरीके की सेवाई हैं जिसको हम indexing और abstracting services भी कहते हैं indexing तो मैंने आपको भी बताया था कि जितनी भी information जो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग journal में जो शोध पत्र जो प्रकाशित होते हैं उनको अलग-अलग subjects में होते हैं तो उनके लिए index बनाया जाते हैं ताकि अलग-अलग पत्रिकाओं में जो शोध पत्र प्रकाशित होते हैं जो अलग-अलग subjects पर हैं उनको एक जिगह पर हम संकलित करके अपने end users को provide कर सकें इसके अलबा abstracting services जो हैं वो भी जो wishes पुस्तकाले हैं की बहुत ही अनोकी services है अनोकी सेवाए हैं इसके अंदर कोई भी specialized book किसी एक topic पर या फिर कोई एक journal के अंदर कोई article specialized topic पर है उसका एक छोटा सा paragraph बनाकर उसका एक छोटा सी gist बनाकर उसका एक abstract बनाकर libraries के द्वारा ति services जो हैं वो वसिस्ट गरंथालों का एक बहुत ही बड़ा उधारन है जो कि इनको करना पड़ता है जो कि वसिस्ट गरंथाले में जो है सेवाव के अंदर जो है उसका समयुजन किया जाता है इसके अलावा आप देखेंगे कि कैस current awareness services जो है यह इसका ही एक बहुत ही अनोका उधारन है क्योंकि जितना भी किसी भी एक particular topic पर किसी एक particular subject पर जो भी information जो भी article या जो भी किताब जो भी publish हुई है उसको जो है अपने end users को हमें provide करानी होती है तो इसलिए वसिस्ट गरंथाले जो होते हैं उनके जो है रोल जो है वो बहुत ही ज्यादा different और बहुत ज्या science and development research अगर आप एक subject देखे तो किसी particular science की branch में अगर कोई research किसी institution में होती है तो पूरे all over world में पूरे संसार के किसी भी country में किसी भी language में अगर कोई research होई है तो उसको एक सरल भाशा में जो की हमारे researchers जो होते हैं समझ सके उसमें उसको convert कर दिया जाता है देखिए अभी हमन गरилось प्रिया के अगाद रहाए तो सिरकारी गृताले के अंदर भी racist साय होते है जो कि सरकारी संस्थानों के सार्वा में जूरे होते हैं जैसे कि ऑ संसत की आगर हम बात करें संसत की गृतानों प्रूमेंकर फिर प्रवाइब करने के लिए जो है ये संसत ग्रंथाले काम करता है इसके लावा केंद्रे सचिवाले की जो लाइबरी है केंद्रे सचिवाले ग्रंथाले जो है वो भी सरकारी ग्रंथाले जो की विसिस ग्रंथाले के अंदर आती है हम इसको मान सकते हैं इसके लावा समीतियों और संस्थानो continental international जो है इस चिन्नाई इसमें भी इसकी जो library है उसको भी हम एक special library के रूप में जान सकते हैं इसके अलावा अभी हमने जाना कि सरकारी गरंथाले और समितियों और संस्थाओं के जो गरंथाले हैं वो भी विसिस्ट गरंथालों के कुछ प्रकार हैं इसके अलावा आप देखेंगे कि जो audiobic और वानिज्य संगठन हैं जैसे कि business और commerce से related जो organizations हैं उनकी libraries को भी हम special libraries के रूप में हम जानते हैं जैसे कि अगर आप देखें Larson and Turbo गरंथाले हैं जो मुंबई का वो जो है audiobic और वारजनिक संगठन की जो library है उसको हम vicious गरंथाले के रूप में जानते हैं इसके लावा भारत heavy electronics limited गरंथाले भी एक vicious प्रकार की library है जो चोथे प्रकार की जो vicious गरंथाले का प्रकार है वो है अनुसंधान संगठन इसका मतलब जो है research institutions तो research institutions के अगर आप बात करें तो भारतिये चिकितसा अनुसंधान परिशद जो है Indian Council of Medical Research नई दिल्ली और इसके हम count कर सकते हैं इसके लावा जैसे कि हमने जाना था कि vicious गरंथाले जो है कुछ सेक्षिक संस्थानों की libraries जो होती है उनको भी हम vicious गरंथाले में हम count कर सकते हैं उसके प्रकार के रूप में हम मान सकते हैं तो इसमें अगर आप देखेंगे भारतिये प्रद्योगी की संस्था जो कि IIT जिसे हम कह सकते हैं नई दिल्ली है चाहे चिन्नाई है मुंबई है कानपूर है इन सब की जो IIT की जो लाइबरी है यह है तो सेक्षिक संगठन बट यह विस्षिस्ट करन्थाले के अंदर जो है इनको काउंट करते हैं इसके लावा अगर आप सेक्षिक संस्थान में की अगर बात करें तो School of Planning and Architecture की जो लाइबरी है या लाल बहदुर शास्तरी प्रभंधन इंस्ट्ट की लाइबरी है यह भी विस्षिस्ट करन्थाले के अंदर जो है इसको हम जान सकते हैं इसके लावा अगर आप देखें तो जो अलग तरीके का प्रकार है वो सारजनी गरंथाले है यह सारजनी गरंथाले के अंदर भी जो विस्षिस्ट गरंथाले जो है वो बनाए गए है और उसको आका जाता है जैसे कि New York Public Library New York Science Division जो है वो एक विस्षिस्ट प्रकार का देखें तो दिल्ली पब्लिक लाइबरी के अंदर भी बहुत सारे विस्षिस्ट विभाग है जो की अलग लग तरीके की सर्विसर जो है उसको प्रवाइट करते हैं इसके अलवा अगर आप देखेंगे तो कुछ और लाइबरी भी है जैसे कि IIPM गरंथाले लाइबरी है एसके राश्टिय प्रतिरक्षन संस्थान इम्याटी सर्विसेजी लाइबरी है यह भी विस्षिस घहनताले के रूप में आते हैं तो अगर आप देखेंगे विस्षिस घहनताला है यह अधिकतर जो है देशों में जो Rasakti Gr stuffed nella चाया और जितने भी research and development related institutions हैं, चाहे वो defense related हो, चाहे वो किसी medical services related हो, तो उन जितना भी किसी भी देश के जो बहुत महतुपूर्ण और institutions होते हैं, उन सब की जो libraries जो है, उसको हम visist गरंथाले या फिर special library के रूप में हम इसको जा सकते हैं. और देखिए इसमें राश्टे गरंथाले या आप देखने हैं, विसिस गरंथाले या बहुत ही important माना जाता है, क्योंकि इनकी services हैं, वो उन लोगों को service provide करने के लिए इसको use के जाता है, जिनकों के उपर बहुत ही बड़ा प्रभार है, जैसे की defense services के लोग हैं, या फिर literature है, वो सब literature जो है, विसिस्ट गरंथाले उदारा ही ने end users को या फिर अपने professionals को provide किया गया, तो ये तो हमने चर्चा की विसिस्ट पुस्तकाले के बारे में, जो हमारे चोथित प्रकार की पुस्तकाले होते हैं, वो राश्ट्रे गरंथाले होते हैं, और राश्ट्रे गर पुटता है कि इतनी सारी public libraries भी है हमारे पास, institutional library भी है, section library भी है, special library भी है, फिर राश्ट्रे गरंथाले क्यों इसको बनाने की इसकी जरूरत है हमें किसलिए होती है, तो देखिए, सबसे पहले ये जानने के लिए हम जानते हैं कि राश्ट्रे गरंथाले होते क्या हैं, द लिए होता है कि उस देश की जो सूचनाई होती है उसको बंडार करने के लिए उन सब को collect करने के लिए इस library को बनाया जाता है और राश्ट्रिय ग्रंथाले जो है एक्चली में ये book issue written बहुत limited मातरा में मतलब बहुत सिमित संख्या में ही पुस्तकों को ये देती है वो भी कि बढ़ी होती है क्योंकि ये जितना भी दुरलब या फिर मुलेवान या फिर महतवपूर्ण कृतियां होती है जो अभिलेग होती है जो कि नागरिकों की information या किसी नागरिकों किसी देश के से related जो information होती है उसको संजो कर रखने के लिए future के लिए उस लिए इस library का इस्तिम किया जाता है और इसका प्रभंदन होता है वो बेसिकली एक कोई national body या फिर कोई national ministry के इंडर इसको किया जाता है और ये बेसिकली इसको national library को संपूर्ण रास्ट क्यों सेवा प्रदान करने के लिए बनाया जाता है और इसमें जो पुस्तगे जो है सिर्फ reference के लिए किताब act के अंदर जो है इसमें किताबों को जितनी भी किताबे जो publish होती है all over India में भारत के अंदर जितनी भी किताबे publish होती है उसमें एक law के अंदर जो है compulsory इसको इस repository library बनाया जाता है और जितनी भी किताबे कोई भी publisher किसी भी भारत के किसी भी कोने में अगर भारत से related हो या भ collection है वो collection development मतलब कि किताबों को या पुस्तकों को या फिर कोई multimedia material जो भी भारत में publish हुआ है या भारत से related भारत के बाहर publish हुआ है उसको ये library कैसे लेती है तो देखिए एक तो कानून हुआ भारत के अंदर जो essential depository law है उसके अंदर जो है आपको उस किताब को publish जो भी किताब या जितनी भी सूचना है किसी भी form में print या non-print form में अगर भारत से related है या किसी भी country से related है और वो उस country के बाहर भाही publish होती है तो उसका record उसका actually में compilation करने के लिए उसको provide करने के लिए या उसको store करने के लिए जो ही यह library जो राश्ट्री गरंथाले होते है यह उसको purchase करते हैं तो अच्छा परिभाश्या के बिहाँ पे हम यह जानेंगे कि राश्ट्री गरंथाले के इसके कार्य कहा है आपने देश के सभी नागरिकों के द्वारा सुदेश में या फिर विदेश में प्रकाशित या देश से संबंदित अगर किसी अन्य देश में भी कुछ भी प्रकाशित हुआ है या कभी मुद्रित हुआ है मतलब कोई publish हुआ है या फिर non-publish material है जो कि digital format में है उसको पहचान कर उसको प्रक्योर करना है उसको जो है अरेंज करना है और उसको जो है store करना है ताकि उसको पुन्य प्राप्ति की जा सके जब भी कभी भी किसी भी समय में देश मर देश में उस information या उस किसी particular book की requirement हो तो एक copy जो है वो हमें national library में मिल जाए तो शिक्षारतियों यह आप आपको जानके बहुत अश्यर होगा कि जो हमारी राष्ट्रे गरंथाले है वो जो है कैलकेटा में है और उसका जो collection है वो कई millions millions में है और जितनी भी किताबे हमारे देश में publish होती है उसकी copy जो है एक law के अ उसको जो है वहां से procure या उसको purchase करने के लिए हमारी जो national library है उसका बहुत बड़ा role है तो देखिए अगर हम राष्ट्रे गरंथाले के उदेशय और कारेयों की चर्चा कर रहे हैं तो 1964 में मनीला में एक regional seminar जो है वो organize करा गया था जिसमें की राष्ट्रे गरंथाले के उद प्रतान करता है जितने भी गरंथाले जो public library हो गई या फिर जितनी प्रकार के जो गरंथाले होते हैं उनके नितरत्व के लिए ये एक कारे करता है इसके लावा देश में जारी किये गए सभी प्रकाशनों के लिए सुथाई संग्रय के रूप में सुनश्चित सेवा प्रत करता है जैसे कि मैंने आपको भी बताया था कि जितने भी publication जो हमारे देश में होते हैं उन सबको एक जगह संग्रय करने का कारे जो है राष्टे गरंथाले करता है इसके लावा अन्नेक प्रकार की सामगरी का भी अरधिकरेन करता है जो कि देश के बाहर जो है प्रिंट होत है एक किसी research organization को चाहिए है किसी particular researcher को चाहिए और वो इंडिया में कहीं भी available नहीं हो पा रही है तो national library से किसी भी एक official procedure के थुरू उस महां से उस information को provide उसको प्राप्त कर सकता है इसके अलावा जो national library या फिर राष्टे गरंथाले के जो बहुत ही प्रमुक उदेश्या और जो कारे होता है यह सरकार को सेवा प्रतान करता है सरकार को कभी भी किसी loss related किसी भी information के लिए कोई भी किसी एक ऐसी सूचना की requirement है जरूरत है जो कि देश के बाहर या देश के अंदर बनी है तो publish हुई है तो उसके लिए भी इस गरंथाले को use किया जाता है तो देखिए जै तो हमारे भारत में अगर हम जैसे कि मैंने आपको बताया भी था भारत का जो राश्ट्रिय गरंथाले है जो कि राश्ट्रिय गरंथाले कहलाता है इसके लावा British Library जो है वो UK का राश्ट्रिय गरंथाले कहलाता है Canada में भी अपना एक राश्ट्रिय गरंथाले है इन सभी की जो वेबसाइट आप जब भी अपना reading material आप देखेंगे जो कि NIOS की website पर available है वहाँ पर reading material के अंदर उनकी website दियोगी और शिक्षारतियों मेरा आपसे नरोध है कि आप इन राश्ट्रिय गरंथाले की जो कि भारत USA, UK और Canada में है Canada की जो राश्ट्रिय गरंथाले के बारे में जिसके बारे में अभी हमने चर्चा की है आप उनकी website open करें और आप देखें कि उसमें क्या का material और क्या क्या services और क्या क्या जो resources जो हैं उनके पास available है आप उनको अगर आप website open करके इन सबको देखेंगे तो आप आप देखेंगे कि पिछले कुछ समय से जो राश्ट्रिय गरंथाले हैं उनकी गति विदियों में बहुत विस्तार हो गया है पहले क्या था एक simple जैसे कि हमने अभी चर्चा किया कि राश्ट्रिय जो गरंथाले होते हैं वो अपने राश्ट में पब्लिश अपने का विस्तार हुआ है अब इस विस्तार से क्या हुआ है कि बहुत सारी जो राश्ट्रिय गरंथाले हैं वो कुछ special टाइप उनका जो कार्य चित्र है वो उनको ने उसको बढ़ा दिया है जैसे कि कुछ special टाइप उफ नेशनल लाइबरी है और वो अपनी सेवा अपनी जो उ समूहों को अलगलग special groups को जो है वो उन्होंने services दिना शुरू किया है इसके अलावा जो उनके पास समगरी जो भी उनके पास collections है उसको भी special जो उनके पास collections जो उनको उन्होंने डेवलप किया है या फिर वो किसी भोगोलिक शेत्र अथवा किसी सांस्कृतिक समूह को सिवा प्रदान करने वाले जो कारें हैं जो उन्होंने शुरू किया है तो अगर हम देखेंगे कि कारें पर आधारित अगर हम बात करें तो issue return की अगर हम बात करें तो जैसे कि हमने जाना था कि British जो कि national library है जो कि राष्ट्रे करन थाले है वो issue return नहीं करते बट British library का जो landing division है जो क totally automated है अगर आपको कोई book चाहिए आप अगर British library के member है और आपको कोई book चाहिए तो आपको जो उनका online public access catalog है उसमें एक request आपको टाइप करना है आपको बताना है कि यह book आपको चाहिए और even जैसा ही वो request आपके system से वो लेता है तो वह totally जो है वो जो library है वो robotic library है और अंदर स जो है वो robotic machines जो है वोन किताब को shelf से लेते हैं और आपको एक process के थुरू एक pulley chain के थुरू जो है एक गतिवान जो plate होती है उसके थुरू किताब रखके आप तक पहुंच जाती है तो देखिए इस तरीके से समय के साथ साथ जो special libraries है उनकी जो roles है वो खतम होने जा रहे हैं कि वो change होने चाह रहे हैं इसके अलावा देखिए अगर आप देखेंगे कि विषय अधारित भी जो कुछ libraries है जो राश्ट्रिय गरंथाले वो अपने role को जो है कुछ special विषय या special subject के उपर भी जो है राश्ट्रिय गरंथाले जो बहरत की है जैसे है तो वो राश्ट्रिय गरंथाले बट वो एक particular subject के उपर है इसी तरीके से आप देखेंगे national agriculture library USA है वो special library वो है एक राश्ट्रिय गरंथाले national library बट उनका जो role है वो एक तरीके से special library की तरह भी आने लगा है इसी तरीके से आप देखेंगे national library the blind UK जो है वो एक particular type of users एक जैसे दरश्टी हीन जो हमा इसके लावा national library of Wales है national library of UK सर्विया है यह एक particular एक छेतर या फिर एक राजिया या फिर एक सांस्कृतिक समूझ जो है उसको service provide करने है इसके लावा आप देखेंगे कारियों की अगर सांजिदारी की बात करें तो state and university of arts Denmark जो है एक university की library है पर यह फिर भी जो है एक राश्ट इसे different होते हैं आप जैसे कि हमने आज जो दो तरीके के गरंथाले के बारे में discuss किया है actually विश्चिस गंथाले जो होते है वो उनका अधिगरण है जो कि किताबे procurement का जो process है या फिर जो उनकी उप्योगता है उनकी जो users है वो बिलकुल विशेश मतलब special तरीके की information उनको चा जो publish हुई है वो जो है उनको इस्तिमाल किया जाता है तो शिक्षारतियों देखिए हमने आज की chapter से हमने क्या क्या से का आज की lesson जो lesson 2 हमने किया इसमें हमने जाना की अलग-लग तरीके के गरंथाले कैसे होते हैं हमने प्रतिक प्रिकार के गरंथाले जैसे की शेक्षेक, special library विशिष्ट सारवजनिक और राष्ट्रियों इन सब के परिभाशाओं के बारे में जाना और हमने जाना कि इसमें किसके तरीके की users होते हैं और इसमें किसके तरीके के materials जो हैं किसके तरीके के services जो हैं वो provide की जाती है इसके लावा दिखिए आप जब इस chapter को इस lesson को होते हैं या फिर विशिष्ट क्रिंथाले द्वारा आप दी जाने वाली सेवाई कौन-कौन सी होती है देखिए यह सारी चीज़े जो questions जो curiosity आपके इंदर आएगी जब इस chapter को आप पढ़ लेंगे इस lecture को आप सुन लेंगे तो यह सारी curiosity का जवाब है वो आपको मिल जाए आपके जवाब